Hello everyone, this is Deepika, welcome back. I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत है ChatPost पर। और gst जो टैक्स सिस्टम है इंडिया में, जब से लागू किया गया है 1 जुलाई 2017 से, तब से किसी न किसी कारण से ये न्यूज़ में ज़रूर बना रहता है। कभी ये अपने ऑल टाइम हाईएस्ट कलेक्शन के लिए, कभी ये स्टेट और सेंटर के बीच में जो फाइनेंशियल टेंशन रहती है उसको लेकर न्यूज़ में बना रहता है, जहाँ पर स्टेट ये एलिगेशन लगाते हैं कि जो सेंटर है वो हमें ड्यू शेयर नहीं दे रहा है gst में, या जो स्टेट है उनको लॉस हो रहा है gst, ये जो न्यू टैक्स सिस्टम बनाया गया उससे स्टेट को बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है। तो इस तरीके से कभी ना कभी न्यूज़ में बना रहेगा। कोविड के दौरान जैसे gst कलेक्शंस जब बहुत ही ज़्यादा गिर गया था, कम हो गया था, तो उस वजह से न्यूज़ में बना हुआ था। तो कुल मिलाकर ये है कि 1 जुलाई 2017 से जब से gst एग्जिस्टेंस में आया है तब से ये अपने किसी न किसी कारण से न्यूज़ पे बना रहता है। हाल ही में आप देखेंगे कि अप्रैल 2023 में हाईएस्ट एवर जो है 1.87 लाख करोड़ का gst रेवेन्यू कलेक्शन किया गया, जिसकी वजह से ये फिर से न्यूज़ में हाईलाइटेड है, राइट। तो ये वन ऑफ द हाईएस्ट, आपका हाईएस्ट एवर है 1.87 लाख करोड़ का कलेक्शन करना gst रेवेन्यू का, ये वन ऑफ द हाईएस्ट हो गया अप्रैल 2023 में। तो थोड़ा बहुत हम लोग यहाँ पर gst collection का ट्रेंड्स देख लेते हैं, जिससे कि आपको पता चले कि किस तरीके से ट्रेंड्स चल रहे हैं gst कलेक्शंस में। तो ये जो ब्लू ग्राफ में दिखाया गया है ये 2022 का है और जो ग्रीन ग्राफ में दिखाया गया है 2023 का है। अप्रैल की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि अप्रैल में 1.87 लाख करोड़ का कलेक्शन किया गया gst रेवेन्यू का। 2022 में अप्रैल में यही 1.67 में का था। तो ये आप सभी यहाँ पर जनवरी, फरवरी, मार्च का देख लो। इवन 2023 में जनवरी 1.57, फरवरी 2023 में 1.49, देन मार्च 2023 में 1.60 और अभी फाइनली मार्च 2023 में 1.87 हाईएस्ट एवर कलेक्शन gst का। सो ये ट्रेंड्स हैं gst कलेक्शंस का। तो इस ये इसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ से बना हुआ है। तो हम क्या समझेंगे इस वीडियो में gst के बारे में, जो इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखेंगे कि किस तरीके से लेजिस्लेशन किया गया, कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लाया गया जिससे gst रिफॉर्म किया गया, gst जो टैक्स सिस्टम है इसके कुछ फीचर्स डिस्कस करेंगे। फिर हम डिस्कस करेंगे gst काउंसिल के बारे में, हम इसकी जो भी प्रॉपर डायमेंशन है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकती हैं, वो सारी डायमेंशन को हम इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। तो अगर आपको gst को कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में समझना है तो ये वीडियो आपके लिए है।
तो आ, मैं डिटेल में डिस्कस करूँ gst, इसके पहले गाइस एक हम्बल रिक्वेस्ट है, please do subscribe my channel. And मैं Political Science एक मेरा दूसरा चैनल है जिसमें मैं Political Science पढ़ाती हूँ। तो आप अगर, अगर आपको Political Science या PSIR जो है आपका Political Science and International Relation या UGC NET की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप, आप मेरे इस चैनल को विजिट कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहाँ पर Political Science से रिलेटेड लेक्चर्स मैं यहाँ पर अपलोड करती हूँ। तो ये मेरा दूसरा चैनल है। So thanks for watching guys and thanks for all the support. हम आते हैं आज के अपने डिस्कशन में जो है gst का। तो ये न्यूज़ तो हमने देख ही ली कि क्या कंटेक्स्ट है, क्यों इम्पोर्टेंट है। अब हम अपने बेसिक जो इन्फॉर्मेशन है उसको नॉलेज में समझने के लिए आते हैं। सो gst का ओवरव्यू देखें अगर हम, तो India's biggest indirect tax reform system है। तो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट तो यही हो जाता है कि gst क्या है, एक इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम है। It's not direct tax system, okay. ये क्या है, indirect tax system. Generally students confuse रहते हैं कि ये डायरेक्ट टैक्स है या इनडायरेक्ट टैक्स है। तो ये इनडायरेक्ट टैक्स रिफॉर्म है इंडिया में जो 1 जुलाई 2017 को इंट्रोड्यूस किया गया था। ये डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्सेशन सिस्टम है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक कई बार स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस में दे, दे दिया जाता है। और gst को स्टैब्लिश किया गया था 101, मतलब 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो हुआ था उसके द्वारा इसे स्टैब्लिश किया गया। इनडायरेक्ट टैक्स सिस्टम ये पूरी कंट्री के लिए है और इसलिए इसका, इसको नाम दिया जाता है one nation one tax, okay. और इस तरीके से इसने इंडिया में जो यूनिफाइड मार्केट है, टैक्स सिस्टम है, उसको यूनिफाइड किया। सिंगल टैक्स लगता है on the supply of goods and services in the entire product cycle. Entire product cycle में आप देखेंगे कि बहुत सारे फेजेस में क्या होता है, वैल्यू एडिशन होता है। और जब ये वैल्यू एडिशन, जैसे फॉर एग्जांपल गेहूँ है, तो गेहूँ एक रॉ मटेरियल है, फिर गेहूँ से आटा बनता है और आटा से फॉर एग्जांपल ब्रेड बन रही है। तो हर एक स्टेप पे जब ये आटा बना तो वैल्यू एडिशन हुआ उसका, then bread बनी, then further value addition हुआ। तो इसका कैलकुलेशन कैसे होता है, हर एक स्टेज पर जहाँ पर इसका वैल्यू एडिशन होता है और ओवरऑल एक ही टैक्स लगता है इंटायर प्रोडक्ट साइकिल में, इस तरीके से। तो यहाँ पे कैस्केडिंग इफेक्ट को ये दूर करता है, यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन ऑफ the taxes नहीं होता है, जिसकी वजह से इस, इस, इस रिफॉर्म को इंडिया में लाया गया। अब हम कंपोनेंट ऑफ gst की बात करें तो सेंट्रल, इसमें तीन मेजर कंपोनेंट हैं, central GST, state GST and जो आईजीएसटी है आपका इंटीग्रेटेड GST. सेंट्रल GST आपका कलेक्ट किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ओके। जो स्टेट GST है ये कलेक्ट किया जाता है आपका स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, और जो इंटीग्रेटेड GST है ये administered and levied by the centre, okay. ये in every inter state supply of good goods and services पे लगाया जाता है। तो ये थ्री इंपॉर्टेंट कंपोनेंट हैं gst के।
अगर हम लेजिस्लेटिव बेसिस देखें gst का, तो इसको सबसे बिल इंट्रोड्यूस किया गया 2014 में, ये वन ट्वेंटी सेकेंड अमेंडमेंट बिल के रूप में लाया गया था और इसे अप्रूवल मिलता है 2016 में as a 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, और 1 जुलाई 2017 से ये पूरी इंडिया में एप्लीकेबल हो जाता है। ओके, तो ये बेसिक लेजिस्लेटिव इसका इंफॉर्मेशन है। gst काउंसिल मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत बार आपको इसमें से क्वेश्चन मिल गया होंगे। ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 279 ए बात करता है कि जो gst काउंसिल है ये प्रेसिडेंट के द्वारा फॉर्म की जाएगी और इसका चेयरमैन कौन कौन रहेगा। सो gst काउंसिल को बना, बनाता कौन है? प्रेसिडेंट के द्वारा अंडर आर्टिकल 279 ए। gst काउंसिल का चेयरमैन कौन होता है? Union finance minister of India, most important. दूसरे जो इस, इस काउंसिल के मेंबर्स होते हैं वो स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं। अपने ज़्यादातर वो फाइनेंस मिनिस्टर्स होते हैं स्टेट गवर्नमेंट्स के, तो स्टेट गवर्नमेंट बेसिकली नॉमिनेट करती है अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को। और जो काउंसिल है ये बेसिकली इसमें सेंटर के पास जो पावर है वोटिंग की वो वन थर्ड पावर है और ओवरऑल जो स्टेट है उनके पास टू थर्ड पावर है। जो डिसीजन में डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में अपना कंट्रीब्यूशन देने का जो इनका जो जिनका से है बेसिकली वो वन थर्ड सेंटर का है एंड टू थर्ड स्टेट का है। एग्जाम में ये भी पूछी जाती है, ये भी स्टेटमेंट कई बार रिवर्स करके दे देगा, सेंटर को लिख देगा टू थर्ड और स्टेट को लिख देगा वन थर्ड। तो ये भी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, आपको ध्यान रखना है कि सेंटर को वन थर्ड वोटिंग पावर है जबकि स्टेट को टू थर्ड वोटिंग पावर है। जो डिसीजन फाइनल डिसीजन लिया जाएगा वोटिंग के बाद उस वो किस उससे लिया जाएगा? थ्री फोर्थ मेजॉरिटी से डिसीजन लिया जाएगा, थ्री फोर्थ मेजॉरिटी से। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में स्टेटमेंट में पूछा जाता है। तो ये slide exam point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है। एक और आपने नाम सुना होगा GSTN का। GSTN बेसिकली एक रजिस्टर्ड जो नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है, अंडर कंपनी एक्ट एक कंपनी बनाया गया है और ये कंपनी इसलिए फॉर्म की गई है for the setup and operate the information technology backbone of the GST. So GST को ऑपरेट करने में, gst को सेटअप करने में, पूरा टैक्स सिस्टम को एक एक तरीके से रन करने में जिस तरीके से इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ती है वो प्रोवाइड किया जाता है इस कंपनी के द्वारा, उसकी टेक केयर किया जाता है इस इस नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी के द्वारा। अब इस कंपनी में शेयर अगर देखें तो इसमें सेंट्रल का शेयर है 24.5%, स्टेट की इसमें स्टेक होल्डिंग या शेयर है 24.5%, तो गवर्नमेंट की कंबाइंड स्टेक होल्डिंग यहाँ पर कितनी है? 49% हो गई। Remaining 51% stake of the company पांच फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस इंस्टीट्यूशंस के बीच में डिवाइडेड है, जिसमें आपका एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस के पास 11% स्टेक है, ICICI bank, HDFC, HDFC Bank, then the NSE Strategic Investment Corporation Limited, जिनके पास टेन परसेंट स्टेक है ईच, ये दीज द फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस। तो ये GSTN के बारे में हो गया। इसमें भी ये ये स्टेटमेंट पूछा गया था, ध्यान रखिएगा कि ये नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी है और दूसरी गवर्नमेंट्स की स्टेक होल्डिंग यहाँ पर फोर्टी नाइन परसेंट है, ये ध्यान रखना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी gst के बारे में। आई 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 होप कि आपको इससे बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। दो की इन्फॉर्मेशन या न्यूज़ में क्या है कि जो highest ever GST revenue collection हमने for the month month of April 2023 किया है, दैट इज़ 1.87 लाख करोड़। ये करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो जाता है, लेकिन हमें इसका स्टैटिक पोर्शन कवर करना इक्वली इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर हम किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो, क्योंकि जो स्टैटिक पोर्शन है वहाँ पर भी क्वेश्चन उन्हीं से आता है जो मुद्दे न्यूज़ पे बने हुए रहते हैं। तो gst हमेशा न्यूज़ पे बना रहता है, तो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ओके, तो आई होप कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और gst collection के बारे में जो करंट ट्रेंड्स हैं वो पता चले होंगे और स्टैटिक पोर्शन आपको जैसे कि GST council, GSTN and and the जो वेरियस कंपोनेंट्स हैं gst के, लेजिस्लेटिव जर्नी जो रही है वो आपको समझ में आई होगी यहाँ पर। सो कमेंट करके बताइएगा कि आज का डिस्कशन आपको कैसा लगा and thanks for watching guys. Please do subscribe my channel, share with your friends and like the video. See you in the next video. Bye bye, take care.